Hello friends, welcome to our YouTube channel Astrology Tips Hindi में आज की वीडियो J नाम का राशिफल 2023 छह बड़ी खुशखबरी। दोस्तों, जैसे जैसे नया साल पास आता है हमारी उम्मीदें भी धीरे धीरे बढ़ने लगती हैं। हर कोई चाहता है कि आने वाला नया साल हमारे जीवन में खुशियां लेकर आए और बीते साल की सभी समस्याएं पीछे ही रह जाए। ज्योतिष अनुसार हम किसी भी व्यक्ति के नाम के पहले अक्षर के आधार पर उसके आने वाले कल अर्थात भविष्य के बारे में काफी कुछ जान सकते हैं। आज इस वीडियो में हम आपको जे अक्षर से नाम वाले लोगों का स्वभाव और नए साल यानी 2023 का राशिफल बताने जा रहे हैं। तो चलिए जानते हैं नया साल आपके जीवन में क्या परिवर्तन लेकर आया है। इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल Astrology Tips Hindi में सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें, जिससे आपको हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। साथ ही बेल आइकन को भी जरूर क्लिक करें। तो चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं J नाम वाले लोगों के स्वभाव के बारे में। वे लोग जिनका नाम जे लेटर से शुरू होता है, एस्ट्रोलॉजी कहती है कि ऐसे लोग स्वभाव से काफी समझदार और लाइफ को पूरी जिंदा दिली से जीने वाले होते हैं। ये जिंदगी के हर पल का मजा लेने की कोशिश करते हैं। इनका दिल एकदम साफ होता है। लोगों को जल्दी माफ करने की भी इनमें खूबी होती है। जिम्मेदारी की बात करें तो ये सबसे आगे खड़े रहेंगे। जी हाँ, इन्हें इनकी जिम्मेदारियां बताने की कोई जरूरत नहीं होती। ये अपनी जिम्मेदारियों को काफी अच्छे से समझते हैं और उन्हें पूरा करते हैं। प्यार की बात करें तो प्यार में इन्हें काफ़ी ज़्यादा भरोसा होता है। अगर इनके रिश्ते में कभी छोटी मोटी नोकझोंक भी हो जाए तो ये परिस्थितियों को सुलझाने के लिए पहल करने में पीछे नहीं रहते और बड़े ही प्यार से अपने पार्टनर को मना लेते हैं। जाने अनजाने में भी ये उनसे वे बातें नहीं कहना चाहेंगे जिनसे उनका थोड़ा भी दिल दुखे। अतः अपने पार्टनर की खुशी ही इनके लिए सब कुछ है। बता दें कि इनके रिश्ते में आपसी सम्मान हमेशा बना रहता है। जानते हैं साल 2023 में जे लेटर से नाम वाले लोगों के करियर के बारे में। करियर के मामले में यह नववर्ष जे लेटर से नाम वाले जातकों के जीवन में कुछ खास बदलावों को लेकर आ रहा है। इस वर्ष आपको अपने करियर में अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिल सकती है। हालांकि साल के शुरुआती कुछ महीनों में करियर में अधिक मेहनत की जरूरत है। वे जातक जो नौकरी कर रहे हैं उन्हें अपने कार्य क्षेत्र में सहकर्मियों के साथ ही सीनियर्स का भी सहयोग प्राप्त होगा, जिससे आप हर कार्य को समय रहते पूरा कर सकेंगे। इसके अलावा इस वर्ष आपको सैलरी इंक्रीमेंट और प्रमोशन से जुड़ी कोई अच्छी खुशखबरी भी मिल सकती है। नौकरी की तलाश कर रहे जातकों को अपनी योग्यता अनुसार नौकरी मिलने की संभावना है। हालांकि इसके लिए आपको थोड़ा धैर्य रखना पड़ सकता है। व्यवसायी जातक व्यवसाय विस्तार की सोच सकते हैं, जिससे उन्हें अपने व्यापार में अच्छा मुनाफा होने के योग है। कुल मिलाकर करियर के लिहाज से यह नववर्ष आपके लिए बेहतरीन रहने वाला है। जानते हैं साल 2023 में जे लेटर से नाम वाले लोगों के प्रेम और वैवाहिक जीवन के बारे में। प्रेम राशिफल 2023 के अनुसार यह नववर्ष जे लेटर से नाम वाले जातकों के प्रेम जीवन में खुशियां लाने वाला साबित होगा। इस वर्ष आपके प्रेम संबंधों में सकारात्मकता आएगी, जिससे आप अपने पार्टनर के साथ मजबूत रिश्ते का खुलकर आनंद लेते हुए दिखाई देंगे। वे जातक जो लंबे समय से किसी रिश्ते में हैं तो वे भी इस साल शादी के बंधन में बस सकते हैं, जिसमें उन्हें अपने घर वालों से सहमति मिलने की संभावना है।
वहीं वे लोग जो अपने लिए योग्य पार्टनर की तलाश कर रहे हैं, वे इस वर्ष नए प्रेम संबंधों में आ सकते हैं। पहले से विवाहित लोग एक नए स्तर पर अपने रिश्ते को लेकर जाएंगे। जीवन साथी के साथ रिश्ते में प्यार बढ़ेगा और आप दोनों एक दूसरे का मजबूत सहारा बनेंगे। कुल मिलाकर यह वर्ष आपके प्रेम जीवन में एक अद्भुत अनुभव लेकर आएगा। जानते हैं साल 2023 J नाम वाले स्टूडेंट्स के लिए कैसा रहेगा। शैक्षिक राशिफल 2023 के अनुसार यह नव वर्ष स्टूडेंट्स वर्ग के लिए काफी बढ़िया रहने के संकेत हैं। वर्ष की शुरुआत शिक्षा के मामले में अत्यधिक अनुकूल होगी। छात्र पढ़ाई के साथ ही अपनी प्रतिभा का भी विकास करेंगे। इस दौरान छात्रों को कई ऐसे अवसर प्राप्त होंगे जहां उन्हें अपनी मेहनत का उचित फल प्राप्त हो सकता है। जे लेटर से नाम वाले स्टूडेंट्स के लिए प्रतियोगी परीक्षा की दृष्टि से यह वर्ष काफी शुभ रहेगा। उच्च शिक्षा के इच्छुक छात्रों को एक प्रतिष्ठित संस्थान में प्रवेश मिलने की पूर्ण संभावना बन रही है। कुल मिलाकर स्टूडेंट्स के लिए यह वर्ष उनके फेवर में रहने वाला साबित होगा। जानते हैं साल 2023 में जे लेटर से नाम वाले लोगों की आर्थिक स्थिति के बारे में। आर्थिक राशिफल 2023 के अनुसार आर्थिक मामलों में यह वर्ष आपके लिए मिला जुला रहेगा। इस वर्ष आपकी आय तो अच्छी होगी, लेकिन आपके खर्चे बढ़ सकते हैं। इसलिए इस दौरान काफी जरूरी है कि आप अपने खर्चों पर कंट्रोल करके बचत की तरफ भी ध्यान दें, जिससे आप अपनी उम्मीद के अनुसार धन संचय कर पाने में सफल रहें। इस साल आपके लिए विशेष सलाह है कि किसी प्रकार के आर्थिक निवेश से पहले अच्छे से सोच विचार कर लें और पैसों के लेन देन में विशेष सावधानी बरतें। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो ये वीडियो अपने दोस्तों से शेयर करें और अपने विचार हमसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। आगे के ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के लिए आज ही Astrology Tips Hindi में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.